बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalamoalaikum warahmatullahi wabarakatuh. आज मैं आपके लिए गाजर के हलवे की रेसिपी लेकर आई हूँ। बगैर खोए के हम खोए वाला हलवा गाजर का किस तरह से हम बनाएंगे, तो इसके लिए आपको वीडियो को फुल वॉच करना पड़ेगा। ज़बरदस्त सा ये हलवा बनकर तैयार होगा और इसमें किन किन चीज़ों का इस्तेमाल होगा तो वो मैं आपको बता देती हूँ। देखिए वन लीटर मैंने जो है मिल्क ले लिया था इस तरह से, ठीक है। आप जितनी क्वांटिटी दूध की लेंगे उतनी ही क्वांटिटी आपने गाजर की लेनी है। तो एक किलो मैंने दूध ले लिया था, फुल फैट मिल्क था ये। और अब इसके अंदर पैन के अंदर हम इसे डाल देंगे दूध को। अगर आपके पास दो किलो दूध है तो दो किलो ही आप गाजर यूज़ कीजिएगा, क्योंकि क्वांटिटी जो है गाजरों और दूध की हमने सेम रखनी है, जिससे जो है जब दूध पक पक कर जितना ज़्यादा जो है ड्राई होगा उसी से हमारा जो है खोया बनकर तैयार होगा। तकरीबन देखिए मैंने एक किलो से भी ज़्यादा थोड़ा सा और दूध डाल दिया था ताकि इसका और मज़ीद अच्छा सा जो है इसका खोया बनकर तैयार हो। जब हम पकने के बाद जब इसे टेस्ट करेंगे सेम खोए का टेस्ट आएगा इसके अंदर, ठीक है। अब इसे हमने क्या करना है, अब इसे बॉइलिंग पॉइंट पे हम जो है इसे कुक करने के लिए रख देंगे पैन के ऊपर बिल्कुल लो फ्लेम पर। अभी गाजर ले ली थी, तकरीबन एक किलो एक गाजर थी। अब इसे छील लेंगे और ये देखिए साइड से इसका जो है डंठल निकाल देंगे और फ्रंट से भी इस तरह से, और सारी गाजरों को इस तरह से हम छील लेंगे। छीलने के बाद अगर आप जो है इसे कद्दूकश करना चाहें तो कद्दूकश कर लें, या इसके बड़े बड़े पीसेस डालकर गाजर के अंदर भी डालकर जो है आप उसको जो है बाद में मैश भी कर सकते हैं। जो आपको आसान लगे वो आप इस तरह से कर सकते हैं। तो मैंने जो है इसको कद्दूकश किया था, तो मैं आपको आगे जाकर दिखाती हूँ कि किस तरह से देखिए मैंने इसे कद्दूकश किया है। गाजरों को देखिए मैंने सारा छील लिया है, सारी गाजरों को। अब इस तरह से कद्दूकश लेंगे और इसे हम जो है इस तरह से कद्दूकश कर लेंगे। कोशिश किया करें कि जो थोड़ा सा बड़ा हो, जिसमें मोटे मोटे इस तरह से कद्दूकश हो, तो उससे ज़्यादा ही अच्छा टेस्ट आता है। सारी ही गाजरों को हम इस तरह से कद्दूकश करने के बाद ये देख सकते हैं आप तकरीबन सारी गाजरें कद्दूकश हो चुकी हैं। अब जो दूध था हमारा हल्की फ्लेम पर मैंने रखा था, उसे पक पक कर तकरीबन जो है ये हाफ़ हो गया था। अब इसके अंदर जो कद्दूकश गाजर की थी वो ऐड कर देंगे। तो आप देख सकते हैं देखिए कितनी मलाई इसकी आ चुकी है और काफ़ी ये पककर गाढ़ा हो चुका था। अब इसके अंदर गाजर जो कद्दूकश की थी ये डाल देंगे और गाजर डालने के बाद एहतियात से जो है आपने इसका जो है चम्मच जो है चलाना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे दूध के साथ गाजरों को। इस पॉइंट पर आपने जो है फ्लेम को बहुत ही जो है लो रखना है, क्योंकि जब गाजर का फ्लेम जो है इसमें चूल्हे में फ्लेम थोड़ी सी हाई रखेंगे तो ये लग भी सकते हैं। तो आपने वक्फे वक्फे से इसके अंदर चम्मच चलाते रहना है।
तकरीबन देखें देखें दस मिनट लगे थे इसके अंदर इसको थोड़ा सा बॉइलिंग पॉइंट पे आने के लिए, ठीक है। उसके बाद जो है हमने मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे कुक किया था और स्पून को इस तरह से देखें चलाते रहना है थोड़ी थोड़ी देर के बाद, ताकि नीचे जो है लगे ना दूध। और देख सकते हैं देखिए किस तरह से इसके ऊपर बलाई आ रही है और इसका खोया हल्का हल्का सा बनकर तैयार हो रहा है। इस तरह से दूध ड्राई हो चुका था गाजर के हलवे में। अब इस पॉइंट पर आकर हमने चीनी ऐड कर देनी है। तो चीनी आपने एक किलो में कितनी डालनी है, एक कप डालनी है आपने चीनी, ठीक है। एक कप चीनी का इस्तेमाल करेंगे। अब जब चीनी का पानी ड्राई करेंगे, अब इसके अंदर पहले दूध का पानी ड्राई किया था, ठीक है, उसके बाद जो है अब चीनी डालकर चीनी का पानी ड्राई करना है। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे और इसकी जितनी भी पानी होगा चीनी का वो हम जो है ड्राई कर लेंगे। चीनी का पानी ड्राई हो चुका है। अब इस स्टेज पर आकर हमने जो है पिसी हुई जो है छोटी इलायची उसका पाउडर बनाकर वो यूज़ करना है। अगर आप चाहें तो साबुत भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं थोड़ी सी पिसी हुई इलायची यूज़ करूँगी, इसे मैंने कूट लिया था। हाफ़ टेबल स्पून के करीब मैंने छोटी इलायची डाली है। आप देसी घी ले लेंगे, आप जो है नॉर्मल घी भी ले सकते हैं। तो मैंने देसी घी यूज़ किया, इससे बहुत ही अच्छा सा इसका टेस्ट आएगा। टू टेबल स्पून मैंने इसके अंदर घी यूज़ किया है, देसी घी। इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तकरीबन पाँच से सात मिनट इसकी भुनाई करेंगे। और ये देख सकते हैं आप, देखिए कितना खोया इसके अंदर वाइट वाइट नज़र आ रहा है, क्योंकि कैमरा बिल्कुल फोकस नहीं कर रहा था। तो बहुत ही ज़बरदस्त देखिए इसके अंदर खोया बनकर तैयार हो चुका था हलवे के अंदर। तो अलग से हमें खोया डालने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगी। तो ज़बरदस्त सा देखिए हलवा बनकर तैयार हो चुका है। सेम जो है हलवाई स्टाइल में हमने इसे बनाया है, बहुत ही ज़बरदस्त सा हलवा बनकर तैयार हुआ है। अगर आप अलग से भी जो है दूध को जो है खोया बनाकर वो भी ऐड कर सकते हैं। तो हमने जो है सिर्फ़ और सिर्फ इसके गाजर के साथ ही इसको ऐड किया था। तो देखिए ज़बरदस्त सा हलवा बनकर तैयार हो चुका है, बहुत ही ज़बरदस्त सा जो कि इसके अंदर चीनी और हर चीज़ की क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट थी।